Hello guys, good morning to all of you. आज हम बात करने वाले हैं एक नया टॉपिक के बारे में। एक नया टॉपिक क्या है? CDP, child development pedagogy. तो चाइल्ड डेवलपमेंट pedagogy में जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है डेवलपमेंट। तो आज हम बात करने वाले हैं व्हाट इज़ डेवलपमेंट, यानी विकास क्या है। तो देखो, विकास सबसे पहले जो है वो मेरा दोस्त है। विकास मेरा दोस्त है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि आप सब भी उससे दोस्ती कर लो, आप सब भी उससे क्या कर लो, दोस्ती कर लो, और इसमें आपका ही फ़ायदा है। तो आ, अब हम बात करते हैं विकास क्या है। देखो, वो तो एज अ जो देखो डेवलपमेंट क्या होता है, तो डेवलपमेंट जो होता है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है, कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है, और कहाँ से शुरू होकर कहाँ पे ख़त्म होता है। तो जब बच-, जब कोई बच्चा माँ के गर्भ में जन्म लेता है, जब कोई बच्चा, ध्यान देना, जब कोई बच्चा माँ के गर्भ में जन्म लेता है तब से लेकर, यानी तब विकास क्या होता है, शुरू हो जाता है, चलना शुरू कर देता है। और जब बच्चे की लाइफ एंड हो जाती है तब तक उसका चलना बंद नहीं होता। तो विकास क्या है, एक जीवन पर्यंत चलने वाली सतत प्रक्रिया है। विकास क्या है, एक प्रोसेस है जो कंटिन्यूअस चलती है। जब तक आपकी लाइफ रहेगी तब तक क्या होगी, विकास चलता रहेगा। और ग्रोथ क्या है, ग्रोथ एक निश्चित अव-, निश्चित अवस्था के बाद क्या होगी, बंद हो जाएगी। तो आज हम विस-, विकास के बारे में बात करेंगे। तो देखो, विकास की जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, लक्षण होती है, वो क्या होती है, तो हम आज उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो हम समझ गए विकास क्या है। विकास एक जीवन पर्यंत सतत चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। और वो कैसे चलती है, उसके चलने का ढंग क्या है, चलने का तरीका क्या है, तो वो चलती है सामान्य से, सामान्य से विशिष्ट की ओर। यानी जै-, जैसे एक बच्चा है, मान लो एक दो साल का बच्चा है, पहले वो किसी को देखकर उसकी नकल करेगा या करने की कोशिश करेगा। अब जैसे मान लो पाँच साल का बच्चा है, वो कोई एक वर्ड पढ़, पढ़ने की कोशिश करता है, ठीक है। ये क्या है, एक वर्ड सामान्य है, एक वर्ड क्या है, सामान्य है। अब बच्चा A for apple, A for सिर्फ ए पढ़ रहा है, ठीक है। अब उसको देखो ए पढ़ रहा है, अब ए के बाद क्या करेगा, वर्डों को मिलाना, यानी जो अक्षर होगा उनको क्या करेगा, मिला के पढ़ेगा। तो ए पहले तो A F C D A to Z. अब क्या पढ़ेगा बच्चा, एप्पल टू जेब्रा। क्या पढ़ेगा, एप्पल टू जेब्रा। तो यानी कहने का मतलब क्या है, नॉर्मल, यानी सामान से लेकर बच्चे में क्या हो रहा है, धीरे धीरे जिज्ञासा बढ़ रही है और जानने की इच्छा बढ़ रही है, और इसी जानने की इच्छा की वजह से उसका विकास क्या है, दिन पे दिन क्या हो रहा, होता जा रहा है, विशिष्ट होता जा रहा है। क्या होता जा रहा है, विशिष्ट हो जा, होता जा रहा है। जैसे मान लो बच्चा कोई भी माँ के गर्भ में है तो उसका सबसे पहले क्या निर्माण होता है, तो उसका जो बनता है वो है हार्ट। सबसे पहले क्या होता है, हार्ट बनता है, फिर उसके बाद सभी अंगों का क्या होता है, निर्माण होता है। तो आज हम बात करने वाले हैं इसके लक्षण। तो देखो, जो इसके लक्षण होते हैं, पहला लक्षण क्या है? कंटिन्यूअस होता है, यानी विकास जब चलना शुरू करता है तो कंटिन्यूअस शुरू करता है। अब इसमें बात ये आई कि कंटिन्यूअस तो होता है लेकिन उसी गति से नहीं चलता है, सेम मोशन से नहीं चलता है। ध्यान देना कि विकास तो चल रहा है, विकास कंटिन्यूअस प्रोसेस कर रहा है, कंटिन्यूअस क्या कर रहा है, चल रहा है, लेकिन क्या कर रहा है, उसकी जो चलने की क्षमता होती है वो अलग-अलग होती है। यानी एक व्यक्ति में जो विक-, विकास की चलने की दर होती है वो अलग होती है, दूसरे व्यक्ति में अलग होती है, क्योंकि जो जिस प्रकार से सोचेगा, जिस प्रकार से समझेगा, उसी प्रकार से उसका विकास होगा। जैसे एक बच्चा है, मान लो दो बच्चे हैं, सी वन सी टू, ठीक है। अब सी वन को अच्छी फैमिली मिल गई, अच्छा न्यूट्रिशन मिल गया, अच्छा इन्वायरमेंट मिल गया। ध्यान देना, विकास को जो प्रभावित करता है वो आपका इन्वायरमेंट होता है, न्यूट्रिशन होता है और फैमिली। फैमिली क्या, फैमिली कहने का मतलब क्या है, जैसे फैमिली का सपोर्ट, ठीक है। तो बच्चे को अगर ये तीन चीज़ मिल गई तो उनका, उसका विकास क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर इस बच्चे को इन तीनों से वंचित कर दिया जाए तो क्या इस बच्चे का विकास इसकी अपेक्षा होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसकी जो विकास दर है, विकास की को बढ़ाने की दर है, ये क्या है, सबसे ज़्यादा है और इसमें सी टू में कम है। तो विकास क्या होता है, चलता तो है लेकिन अलग-अलग प्रकार के व्यक्तियों के साथ अलग-अलग गति से। दूसरा अगर हम बात करें, विकास क्या है, प्रोग्रेसिव है, यानी प्रगतिशील है। विकास क्या है, प्रगतिशील। प-, प्रगतिशील कहने का मतलब क्या है, बच्चे में अगर विकास हो रहा है, कोई एक बच्चा है उसका अगर शारीरिक विकास हो रहा है, शारीरिक विकास हो रहा है, तो वो कई प्रकार से, जैसे कोई बच्चा है, पहले क्या होता है, पहले बच्चा बैठ-, बैठना शुरू करता है, बैठना शुरू करता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या होता है, दूसरों को, दूसरे का सहारा लेकर खड़ा होना सीख लेता है। यानी बच्चे का क्या हो रहा है, प्रोग्रेस हो रहा है। पहले बच्चा बैठ के बैठता था, उससे पहले बच्चा क्या था, लेट, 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 लेटा रहता था। लेटने के बाद बच्चा धीरे धीरे पलटेगा, पलटने के बाद बच्चा क्या करेगा, धीरे धीरे बैठने की कोशिश करेगा, और बैठने के बाद बच्चा क्या करता है, दूसरे का सहारा लेकर बच्चा खड़ा होने की कोशिश करता है। ध्यान देना, विकास क्या है, प्रोग्रेसिव यानी प्रगतिशील है। वो कंटिन्यूअस तो चलता है, लेकिन उस कंटिन्यूअस के साथ साथ वो क्या है, प्रोग्रेसिव, यानी आपको नई ऊंचाई और नई उन्नत, उन्नति पर ले जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट की। विकास क्या है, सिक्वेंशियल है। डेवलपमेंट क्या है, सिक्वेंशियल है। सिक्वेंशियल कहने का मतलब क्या है, अब बच्चा ए फॉर ए सीख लिया, बच्चे ने ए सीख ली, अब बच्चे, जो बच्चा होता है वो डायरेक्ट जेड नहीं सीखेगा, डायरेक्ट जेड नहीं सीखेगा। क्यों नहीं सीखेगा? क्योंकि विकास जो होता है वो सिक्वेंशियल होता है, एक सीक्वेंस में होता है कि बच्चे को अगर ए सीख लिया है तो बच्चे को बी सिखाना जरूरी है, बी सिखाना जरूरी है, तभी जाके बच्चा क्या होता है, बच्चे का विकास हो पाएगा। क्यों बच्चा ए से डायरेक्ट जेड पे नहीं पहुंच जाता, बच्चे, बच्चा जो होता है ए के बाद बी सीखेगा, बी के बाद सी सीखेगा, सी के बाद क्या होगा, तब जाके क्या होगा, जेड पे आएगा। तो इसमें क्या होता है, सिक्वेंशियल होता है।
डेवलपमेंट क्या होता है? सिक्वेंशियल होता है, कंटिन्यूअस होता है, सिक्वेंशियल होता है, कंटिन्यूअस होता है और प्रोग्रेसिव होता है। तीसरा जो है वो क्वालिटी चेंज। क्वालिटी चेंज कहने का मतलब क्या है? अब देखो, क्वालिटी चेंज कहने का मतलब क्या है, जैसे बच्चे का गुण परिवर्तन, बच्चे में क्या हुआ? गुण परिवर्तन। कल तक बच्चा, कल तक बच्चा ए ए को आसानी से लिख रहा था, ए को आसानी से लिख रहा है। अब बच्चे में एक जिज्ञासा जागी, बच्चे में क्या हुई? जिज्ञासा जागी और दो शब्दों को मिलाना सीख गया बच्चा। बच्चा दो शब्दों को मिलाना सीख गया, यानी उसके गुण में परिवर्तन हो गया। बच-, बच्चे के गुण में परिवर्तन हो गया और उसका मानसिक विकास, उसके मानसिक का विकास हुआ। बच्चे, बच्चा जो है पहले ए फॉर ए, ए को लिखना सीखा, लेकिन बच्चे में जिज्ञासा जगी और वो ए और बी को दोनों को मिलाकर लिखने लगा। ए और बी को दोनों मिलाकर लिखने लगा। इससे ये पता चलता है कि उसमें क्वालिटी चेंज होंगे। उसमें क्या होंगे? विकास में क्या होता है? क्वालिटी चेंज होता है। विकास क्या है? प्रगतिशील है। विकास क्या है? सतत चलती है, कभी रुकती नहीं है। और विकास क्या है? सिक्वेंशियल में चलती है। ऐसा नहीं कि बच्चा ए के बाद डायरेक्ट जेड पे आ जाएगा, नहीं, बच्चा अगर ए सीखा तो बच्चे, जो बच्चा होता है वो ए के बाद बी ही सीखेगा, ना कि डायरेक्ट जेड पे सीख, जेड सीखेगा। तो इस प्रकार की जो अवस्थाएँ होती हैं, यानी इस प्रकार से जो भी विकास होता है, उसके भी, उसके बारे में कई वैज्ञानिक, मैंने मनोवैज्ञानिक जो साइकोलॉजिस्ट थे, कई प्रकार के सिद्धांत दिए। जैसे हमारा सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है जीन पियाजे। सबसे महत्वपूर्ण सिद्धांत है जीन पियाजे, जिन्होंने संज्ञानात्मक विकास की थ्योरी दी। संज्ञानात्मक विकास क्या होता है, यानी बच्चे का, बच्चे का जो जान, जानकारी होती है वो किस प्रकार से डेवलप होती है। बच्चा दो साल का बच्चा होता है वो क्या-क्या सीख सकता है और उससे ऊपर वाले बच्चे को कौन-कौन से क्या करते हैं, उनमें परिवर्तन होते हैं। इन सब के बारे में जो बताए थे वो थे जीन पियाजे। जीन पियाजे। दूसरा क्या थे, दूसरे वैज्ञानिक क्या थे, दूसरे वैज्ञानिक थे वाइगोत्स्की। वाइगोत्स्की साहब ने क्या दिया, कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी दी। कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी जो थी, यानी बच्चे का संज्ञानात्मक के साथ साथ सांस्कृतिक विकास भी होता है, यानी अब उसके सांस्कृतिक, उसके कल्चर का भी महत्वपूर्ण योगदान होता है उसके विकास में। और इन्होंने क्या बताया था, इन्होंने बताया था कि बच्चे का सम, बच्चे का जो समाज, सामाजिक विकास होता है उसका ये क्या होता है, समाज का एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। और जो वाइगोत्स्की साहब थे उन्होंने बताया कि बच्चे का जो सांस्कृ-, कल्चर, कल्चर होता है वो भी उसके विकास में क्या करता है, सहायता प्रदान करता है। और जो तीसरे मनो साइकोलॉजिस्ट थे वो थे कोहलबर्ग। कोहलबर्ग साहब ने बताया कि बच्चे, बच्चे में क्या होती है, नैतिक मोलारिटी डेवलपमेंट होता है। क्या होता है, मोलारिटी हो, मोलारिटी होती है। उन्होंने क्या किया, तो इन सब मने मनोवैज्ञानिकों ने क्या किया, अपने अपने हिसाब से क्या बनाया, सिद्धांत बनाया और आज भी वो सिद्धांत इस प्रकार से लागू होते हैं। तो इसके बाद जो हम हम लोग सिद्धांत पढ़ेंगे, जिसके बारे में पढ़ेंगे, वो थे, वो पढ़ेंगे जीन पियाजे, यानी जीन पियाजे की थ्योरी क्या थी। जीन पियाजे ने सबसे पहले जो एक्सपेरिमेंट किए थे वो किस पर किए थे और जीन पियाजे ने किस बुक में अपने वो सारे एक्सपेरिमेंट दिए थे जो आज तक हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। तो इन सब के बारे में हम फुल डिटेल देंगे। तब तक के लिए मेरे चैनल Emotion Vala को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। और ये थी, ये अभी पह-, पहला प्रैक्टिस सेट है, ये सिर्फ एक डेमो क्लास है। इसके बाद हम पढ़ेंगे जीन, जीन पियाजे की थ्योरी। जीन पियाजे की थ्योरी से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आएंगे प्रीवियस ईयर की, प्रीवियस ईयर चाहे क्या कहते हैं उससे प्रीवियस ईयर के हम सारे सॉल्व कराएंगे। तो तब तक के लिए मेरे चैनल Emotion Vala को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो। कल मैं पढ़, कल हम पढ़ेंगे जीन पियाजे की थ्योरी, यानी जीन पियाजे की थ्योरी क्या थी, उनके कितने सिद्धांत थे और कितनी अवस्थाएं उन्होंने बताई थी और किस पर किस प्रकार के एक्सपेरिमेंट किए थे। Thank you.